कल्यूग है, घोर कल्यूग, क्या जमाना आ गया है? किस पर भरोसा करे और ना करे, अब उस बिध्वाद देव की आंटी को ही ले लो, इस सुमना बे उसे शादी कर ली, चाय चाय में सबकर ज्यादा है चाय में अंकल, आपको क्यों मिर्च लगी? इसे शादी नहीं, कमपैनियनशिप कहते है, तुम आप जैसे चाहते है वैसे उ कर समझा, समझाना? क्यों, मेरे बाप ने शादी किया? तुम लोगों के जेनरेशन की प्रोलम ही है क्यों, शादी तो हमारे जनरेशन में से किसी नहीं की, वो तो आपके बाप के जनरेशन ने की है, लेकिन हमारे जनरेशन ने तो एक्सेट कर लिया है, आपके जनरेशन वा कि अंकर नियुक्रेबर में आया है कि एक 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 उनको तो मंदिर में जा के भजन पूजन करना चाहिए लेकिन उसने तो साधी कर ली इस उमर में हम उसने तो लाज सरम बेच खाया है सफेद बालों पे गजरा उनका दिमाग खराब हो गया अकेले रहते रहते तीपा दास्माइप पॉइंट अकेले रहकर पता नहीं उनको क्या कैसे हैना पड़ा हम नहीं समझ सते दीपा वा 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 राम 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 चमा करना मुझे ऐसी अरतों का भी यहां पे कानून है क्यों नहीं समाज में रहने करने अर्डीपा सुनो तो इस ट्राक सुट में तुम बहुत सुन्दर लग रही हो अरे आउना बैठा ना पता है दिपाव, देव की आंटी ने भी सारे ट्रैक्स मेंटेन किये हैं, क्या मतलब, क्या मतलब, चालीस साल तक किसी के शादी में नहीं गई, अच्छा खाना पिना, अच्छे कपड़े पहनना, हर चीज में कॉम्परमाइज करती आई बेचारी, क्या-क्या नहीं साहू उन इस उमर में जो कांड की है, वो अच्छा था क्या? दीपा मेरी बाते सुनकर जाना, दीपा घ्यानी लोग कहते कि आधी बाते जानकर निंदा करना पाप है, क्योंकि निंदा से गलत थामी, गलत थामी से गलिती, गलिती से अपराद, और अपराद से बस बस आरती, जो अठारा साल की उमर में देव की अंटी के पती का देहान्त हुआ, उसके बाद सामाजिक नियमों के अनुसार उन्होंने सफेद वस्त धारन कर लिये, उजा उपास भी करती थी, नियम से, उनकी सासुमा ने तो उनके बाल भी कटवा दिये, क्योंकि किसी के बुरी नजर उन हुआ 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 जर जर शासुमा भी करता बहुआ है? पुझे, तात्मा, राम, राम. राम, मतलब आउंटी के घर में उनके पती का आत्मा भटकती है. कभी देव की आउंटी ने देखा है? मैंने देखा है. राम, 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 आरती तुमने क्या देखा है? मैंने देव की आउंटी को प्रेतात्मा का इंतजार करते हो देखा है. क्या देखा है? एक दिन मे मैं उनके घर गई थी और मैंने देखा कि आउंटी आप यह क्या कर रहे हैं? इंतजार किसका? तेरे अंकल का मतलब? डर्मत मेरी सासुमा ने बताया था कि उनका बेटा यही कहीं आसपास रहता है इसलिए इतने सालों से उसका इंतजार कर रही है लेकिन उन्हें कभी देखी नी पाई अच्छा आउंटी इतनी सारे कितब है? सारी पढ़ डाली चीते जी सजा काट रही हूं जो कोई शास्त्र में नहीं लिखा है क्रिश्ना हमेशा मुस्कराता रहता है इसलिए उसकी बाते समझने के लिए गीता पढ़ रही हूं आजके लिए आउंटी आपके यहाँ जो दूद वाले अंकल आता है ना उनको हमारे यह भी भेजना हम उनसे रोज दूद लेंगे भेज देंगे लिकिन वह हमारे यह दूद बेचने के लिए नहीं आता उसके द्वारा मैं अपना समान बेचती हूं आउंटी आउंटी बहुत अच्छा लड़का है कभी-कभी मेरे लिए अपने घर से खाना लेके आता है और बोलता है अगर आप मेरी मा होती तो मैं आपको ऐसे खाना खिलाता ही ना आउंटी आपको अगर मदद चाहिए तो प्लीज मुझे बोलना दूर हो पगली इस घर में अभी भी सामान बचा है गीता पढ़ चुकी हूं मैं समझ चुकी हूं सुनना चाहेगी तो हाँ आउंटी बोलो ना अपना अच्छा नसीब और बुरा नसीब हम खुद लिखते हैं इश्वर हमें हर पल मुका देता है कि हम अपना नसीब अच्छा लिख सकें पर हम अंध विश्वास में वक्त कुसार देते हैं इंतिजार भी तो कर रही हो अब तक इश्वर के इशारे का इंतिजार कर रही हूं लगे रहो आंटी जी मैं तो अभी चल रही हूं मेरी बेटी इंतिजार करती है चलते हूं अच्छा हूँ आंटी ने साधी कर लिया उनके जिन्दगी का कुछ दीन तो बचा है हासी कुछी से जी लेंगी बिचारी और सुनो ना हमने सुना है कि अंकल बहुत हैंजम है हाँ सूरिश परटल नाम है उनका अच्छा अमेरिका में रहते है बहूत बड़े businessman ने काफी सालों से वोगे अकेले बन marble में रहते हैं उनका बेटा आम्रेट केंनडा में रहते है आच्छा तो आंटी से अउंकल मिले कहाँ एक्चुली आंटी के बहन अमेरिका में रती है एक दिन कुल जो जो ओल सिंद। आली दिडी इस अंध्विष्वस्य बहार तो आई मुझे बहुत खुशी हो रही है अम पहुत खुशी हो रही है शया मिट्स्टिंटल उक्टलेशी ने भाष। यस्टलले पत्ले से दुस्ती करा देते है कर दो कि अज़िए इन्सान अकला जन्म लेता है अकला मर जाता है लेकिन जिन्दकी अकले बिताना बहुत मुश्किल है आए मेरी जिन्दगी मेरे साथ साथ चलुँ आए मेरी जिन्दगी मेरे साथ साथ चलुँ तुझे खोया था कभी आए मेरे साथ चलुँ अब ना जुदा हो ना अब ना कही हो ना ये पल पल हर पल तु साथ चलुँ तु साथ चलु तु साथ चलु तु साथ चलु ये नया नया सा है सवेरा सूरज की हलकी हलकी सिय की रन बारिश में भीगी सी एकली नदियां के पानी में खलवली वो निला निला समाहे है । एकला निला सा समाहे हत दामले जरा तु साथ चलु तु साथ चलु तु साथ चलु कि अधीपा देव के अंटी का फोन आया है देखो हालो हालो आंटी इस्पीकर पर अखते हूं हालो आंटी कैसी है आप मैं अच्छी हूं सारी इच्छाएं मार करना मैं जिन्दा लाश बन के थी अब इनके साथ हर पल में जी रही हूं अपनी जुनिवली शादी मंबारक हो आंटी बहुत बहुत शुक्रिया जैश्री कृष्णा जैश्री कृष्णा बच्चे जैश्री कृष्णा हूं टू सारी जैश्री कृष्णा जैश्री कृष्णा झाल झाल